जंजन की दिल का चहता बनुगा नेता नहीं बेटा बनुगा। क्या कुछ बोलना चाहते हैं इसके जिदिए। ये बोलना चाहता हूँ कि मैं अभी नेता नहीं हूँ, मैं तुम्हारा बेटा हूँ। और बिटा बनके मैंने काम किया हूँ पहले, आप लोग मुझे जानते हो मैंने 15 साल से सोशल वर्कर हूँ, मैंने अम्मानी से लड़ाई लली, मैंने अल्ला के बंदे हर हॉस्पिटल में इलाज कराया, सोमेटोस के बच्चों को इंसेंटिव दिलाया, मैंने हिंदू-मुस्लिम जो करते थे उन लोग से लड़ाई की, देखिए, सिस्टम से लड़ना है, सिस्टम में चेंज लाना है, ब्रस्टाचारियों के खिलाफ लड़ना है, तो सिस्टम में बैठना पोड़ेगा, लोगों मैं औरिजनल बिग बॉस के घर में जाके आया हूँ, जहां पर सिस्टम समझ में आता है, कि एक्चुली सिस्टम है क्या, तो मुझे ऐसा लगा कि मुझे बाहर आके डर के बैठ जाने से अच्छा है, थोड़ी बहुत जिंदेगी बची है, तो लड़के मर जाते हैं, मुझ मैं लड़ाई लड़ने उत्रा हूँ, मैं लोगों का भला करने उत्रा हूँ, और मुझे भला थरना है, मैंने ये नेता रहके नहीं, मैंने इंसान रहके भी किया हूँ ये, जब मैं था तो मैंने लड़ाई या रोड़ पे उतर के लड़ी आपको पता है, मीडिया वाले की लड़की को जो अंदेरी इसमें हॉस्पिटल में सारे चार लाख रूपों के लिए उसको उसकी बेटी से मिलने नहीं दे रहे थे, उसको छोड़ रहे नहीं थे, आपको य यूटूब पे है वो, सारे मीडिया वाले मुझे फोन किये, मैंने जाके वो लड़की के लिए लड़ाई-लड़ी, मुझ पे पुलिस केस हुआ, मैं जेल भी गया, लेकिन मैं सारे 4,000,000 गूपे भरके उसको लेके आए, वो मेरी भेन, उसकी बच्ची, दोनों मेरे लिए करते हैं, सर मैं सिस्टम में आऊंगा तो कुछ कर पाऊंगा, और मैं चाहता हूं कि लोग मेरा साथ दे, मैं एक यंग और हेल्दी नेता हूं, जो लड़ाई लड़ेगा, ग्रांड पे उतर के लड़ेगा, और घर घर जाके सबको समझाएगा कि हमें किस चीज की जरूवत है, अभी हमें मंदीर मस्जीत ये चीजों की जरूवत नहीं, अभी हमें स्कूल की जरूवत है, बच्चे पढ़ेगे तो उन्हें समझ में आएगा, कौन से घर के अंदर ऐसा है कि आप देखिए, मुझे बहुत सारे हिंदू मिलते हैं, उन्होंने गीता नहीं पढ़ी, ब कोई गीता ये नहीं कहती है, कोई कुरान में ये नहीं लिखा, कुरान के अंदर ये लिखा ही नहीं है, क्या आप हिंदूों को मार दो या मन्दीर तोड़ दो, यह इंसानों की बनाई वी चीज़ है, इसको धरम पर ठोक के लोग राजनीती खेल रहे हैं, तो आप तोड़ कि आप लोग कि प्रॉश करते हैं लोग पी जानते बहुत अच्छी पैच्छान है सिधे-सिधे बीजेपी अगर जर्फीट यहां लटता है तो यहां तो जेल जाता है या हपलपे कोई कोई तो कजश बनता क्या इससे आप दरे हुए हैं या पिंद य exist तयार खड़े हैं मेरे पर 9-10 छुटे मुकदमे है जिसके कोई हाथ पेर ही नहीं है उसके बाद मैं जेल भी गया मैंने सहा भी मेरी फैमली ने भी सहा क्या अपने राइट्स के लिए आवाज उठाना ये गलत है ये सम्विधान में मेरा हक है कि मुझे जो सही नहीं लगता मैं वो बोल सकता हूँ क्या मेरे बोलने से आपको इतना फर्क पड़ रहा है कि आप मुझे जेल में डाल दे रहे हूँ मैं बोलता रहूँगा मैं फिर आगया हूँ मैं फिर बोलूँगा मैं फिर लड़ूँगा मैं लड़ता रहूँगा कम से कम मुझे शर्म तो नहीं आएगी मैं सूने जाओँगा कि यारे जाज देश में तेरी भेहनों का बलातकार हो रहा था देश में लोग हिंदू- के वेटर बनके खाना दे रहे हैं उनके माबाब उनको बच्पन से अपनी जिन्दगी सेक्रिफाइस कर दी अपना खोन पसीने का पुरा कमाई निकाला उसको पढ़ाया और वो पढ़के उस लाइक है कि वो कई बड़ी जगा नौकरी कर सेके उसको नौकरी निये वो समयटोस पर माबाब के सामने खाना लेके देने जा रहा है उस माबाब के दिल पर क्या पीती है ना मैं जानता हूं मैं भी ऐक बाप हूँ अपनी सिंदगी सारी कमाई लगा आके उसने बच्चे को पढ़ाया और उसके बाद अकर वो जो मैटोसमें ऑज़ास खान या तो किसी को जीताने आया है या किसी बाहर और कि जीतने आया हुशनुग्ण हो लेड़ी तो आम प्रूंस अरे यार मैंने प्लान बना के मेले का इलेक्शन लड़ा तो इन लोग को लगा यार इसको अंधेरी से आके वहां पे शाड़े तीन जार वोट मिल गए निर्देली लड़के जोहां पे इसको इत्ती सारी ना मुझे पुलीस परमीशन दी अभी आप दोख देख ले ना मुझ कई चीजों में परिशानी आईगी कि कल हो जाओ वहां पर आज ये है परसो वो है उसके बावजूद में शाड़े तीनेजार वोट लिया था एमेले एलेक्शन में अब मैं महनत करूंगा क्योंकि इन्होंने मेरे 26 महीने तो ऐसे ही खराब कर दिये 23 महीना मेरे को यूनिवर्सिटी में भेज दिये दुनिया की सबसे खतरना जेल जहां पर छेसों की कैपेसिटी में चार हजार साड़े-चार हजार लोगों को रखा जाता है खाना मतलब जानवर नहीं खाया है सोना एक के उपर एक आत्मी सोता है तो यह सब चीजे मैं देखके आया हूँ तो अब मुझे डर नहीं लगता अब मुझे डरने लगता किसी चीज से पहले भी नहीं लगता था लेकिन अब तो बिलकुल नहीं लगता सिवाए मेरे अल्ला के मुझे उसको जवाब देना है और उन्होंने मुझे अंदर से ऐसा फिलिंग दिलवाया है कि अभी छोटी-मोटी जिंदेगी बची है कुछ देहत है तंदरुस्ति है करूँगा इसलिए डंबल लियाओं कि डंबल निशानी कि एक तो डंबल उठाने के लिए पहले तो दिमाग और ताकत चाहिए और उसके बात तुम्हारे शरी में वो जान चाहिए वो इमान चाहिए कि तुम उसको उठा सको उसकी जिम्मेदारी उठा सको और वो तुम्हें सेहत देगा तो ब्रस्टाचारी जो चोर है जो लोगों को लूटते है जो गरीबों का खुन चूचते है जो गरीबों के नाम पर अपनी रूटी सेखते है उन लोगों के लिए ये मैं बना के आया हूँ ताकि सो लोग आ जाए तो मैं उनसे हो का जाएगा मेरी फैमिली को परेशान किया जाएगा मुझे बदनाम किया जाएगा अब और क्या बदनाम करोंगे मुसे है आपको लगता है अप्टिकट लिए दस आपके तो आपके उपर जूटे केस वे जाल के पुछरों कुछ पसाने के तयारी के लगए होने आती तो सर लग जाने दो देखो वो तो जिल्नो मन्तुसा वो तो इस्जो मन्तुसा इस्जत और जिल्लत अल्ला के हाथ में है उदे जाको राके साहिया मार सके ना कोई ये लोग कुछ भी कर ले ये मेरा कुछ नहीं बिगाड सकेंगे मेरी जो शुरुआत हुई गुर्ला में जब मैं गया तो मुझे माओं ने ऐसा वेलकम किया कि हिंदू मुसल्मान का गेम ही ख़तम कर दी है वो कि एक मेरी माँ यहां से आई डाल गोस लेके एक मेरी माँ वा गुजरा ती वो भी और दोनों ने मेरे को दुआए दी के जास हम तुमारे साथ है बिटा हम तुमें देखते आ रहे है यूटूब पे इस पे उस पे तुमने करोना में इतना काम किया तुमने कैंसर के पीडि सब्धार गए अब यह लोग अंदर अंदर नीचे से परनाम खराब करने की कोशिश करेंगे देखो नाम तुम्हें खुद कमाना पड़ता है बत नाम तुम्हे यह लोग कर देंगे देखिये यह वैसा ही है जेल भरो अंदोलन अगर आप उनके साथ नहीं हो आप उनके खि केजरिवाल जी हम मजे ले चुके ये चीज के सब ये जानाश आते हैं उत्तर मध्य मुंबई मतलब वही कि और उसक क्या मिसेश अब कोई जो लड़ता है उनके कुछ मुद्दे होते हैं आपके मुद्दे क्या होगी मिसेश सब्सक्राइब क्या किये हैं आपने कि बड़ा छेद हैं वक्त कम है तो सब मेरे साथ जो है वो एक्सपिरियंस लोग जुड़े हुए मेरे जो भाई लोग है जो कुरला में मेरा बच्चा है सैफ जो मेरा छोटा भाई है वो रोज 2000 बच्चों को खाना खिलाता है और वो मेरे अल्ला के बंदे NGO से ट्रेन होके मेरे साथ में है वो और मेरे साथ ऐसे कई लोग है जो अलिडी सोशल वर्कर है जो ग्राउन लेवल पे काम करते है और जिनको ये पता है कि एजास भाई गली गली जाके लोगों को समझा लेंगे कि मैं करना क्या चाता हूँ देखिए महाराज का मुद्दा छोटी जो ये जगा है ना वहाँ पे क्या है पढ़ाई बिजली पानी आप टॉइलेट देख लोगे ना इन लोग के गरीब लोगों के तो आप बोलो करें कि मुझे तब समझ में आए जब मैं जयल गया जब मैं जयल मैं तीन टॉइलेट में तीन... तीन सो लोग जाते थैं तब मुझे समझ में आया कि ये गंदगी ये बास इसके लिए कुछ करना चाहिए कौन जा अब मेरे में इतना गुदा है कि मैं वो टॉइलेट के अंदर टॉइलेट करके उनका दर्स समझ सकता हूँ कि जब पचात लोग खड़े लाइन में और तीन टॉइलेट है तो कैसा फील होता है मेरी लड़ाई थोड़ी लंबी है मुझे देखो बिल्डिंगों में रहने वारों को कोई प्रॉबलम नहीं है भाई यह आसू यह जजबात तुम बेचते हो गरीबों के हालात तुम बेचते हो भाई पिस्ता गरीब आदमी है चाहे वो हिंदूों मुसल्मानों पिस्ता उसको ही है यह जो बिल्डिंग में रहते हैं यह सब लोग तो मज़े ले रहे उनको कौन सी लाइट की प्रॉबलम है भाई लाइट की तो जनरेटर आ जाएगा तो अगर आप जीत जाते हैं तो क्या करने वाने जल्वाई बताइए देखिए पहले तो मैं माईलाओ की सुरक्षा एजुकेशन और यह जो गरीबों के जो यह पानी के मसले है यह घरों के मसले है जो बिल्डर जिनको बेवकूप बना देते है इनकी साइंज लेके एसारे में इनके घर चीन लेते है इनको अंधेरी से कुरला से पहुचा देते है कुरला से सीधा पहुच जाते है यह मुम्रा यह साकीनागा से सीधा पहुच जाते है कहीं और मेरे को यह लड़ाई लड़नी है जिसमें बहुत सारे माफियाज और बिल्डर्स मिलके यह काम करते है गरीबों के घर चिन लेते है और उन गरीबों को पता दी कहा पहुँआ देते है उस लडाई में कोई भी नेता नहीं उतरता कभी आप मुझे एक नेता बता जी जो वो लडाई में वो नेता हो क्योंकि बिल्डर और माफियास ये दोनों मिलके लैंड गरीबों का ले लगते हैं जो सालों से वह रहते हैं उनका और उसके बाद कोई उनके लिए लड़ने वाला नहीं है वो लड़ाई मुझे लड़नी है मैं अपने रिर्दी अपनी चुनोती मानता हूं मेरे आंदर क्या क्मिया इसको सही खर ये पूरे मीरीzwlex के साथ महनत करूँगा मैं देखी सी रहा हूं लोग कहा जा रहे कौन से नाले लगा रहे क्या कर रहे है अगर मैं उनको देखने बैट जाओंगा, तो फिर मैं काम क्या करूँगा, उन लोग मुझे जरूर देख रहे हैं, ये समझ में आ रहा है मुझे, बाई किसी पार्टी ने ओफर किया, आप दिल्दलिये खड़े हुए हैं, इस पार्टी ने आपको ओफर किया असामने पे, कि अगर मुझे लेना नहीं चाहती पवन जी, देखिए पार्टी गोडों को रखना नहीं, घदों को भगाना चारी है, और या तो फिर खचरों को भगा रहे हैं, गोडे उनको चाहिए नहीं को गोड़ा भागेगा, और जॉकी ठीक नहीं है, गोड़ा भागा तो जोकी किर जाएगा तो इसलिए अंधार आजा और काना सिपाई ऐसा हो गया है देश को यह लोग क्या कर रहे हैं देश के चार पायों को पहले हिला रहे हैं अरे बाई इंडिया पाकिस्तान की डिवेट हमें क्या करना रहे हैं पाकिस्तान में क्या हो रहा हमको इंडुस्तान में क्या र तो मैंने देखा कि महाराष्टा के अंदर ऐसे अस्पताल में जहां पर जाये तो आदमी तुरंद दिलाज कर पावे जो गरीब लोग जाते मरी जाते भाई बाकी सब एक कसाई खाने अंबानी में आदमी जा नहीं पाएगा गरीब आदमी वहां पे तो ये बड़े बड़े लोग जाते है और फिर बिल बंता उनका वो फाइस्टा लोटल है उदर कोई भी आता पिछे के रस्ते से ये वो बड़ी बड़ी गाडिया ओपर बड़े तो ये इयरे ढाली देने को मन करता है हम पर पड़ा लिखा होता है ये बिछारा गरीब तो फार्म नहीं बढ़ रहा होता तेरे को सिका रहा है तीरी ड्यूटी क्या है उतो पड़ा लिखा नहीं है वो अब तो उसको फॉं देreten है हाथ में अब वो जाके दस लोगं को पू नहीं है मुझे यह क्या मुलते हैं उसको अपर क्लास आइड़ों क्यार अबाउट देम वोग का सब चल रहा है उन लोग अपना टेक्स भर रहे खारे पी रहे चोरी कर रहे सब कर रहे I am concerned about these people जो अपने हक के लिए रो रहे हैं मर रहे हैं और अब इतना रो चुके है कि वो वो अपनी गुहार को भी नी उढ़ा रहे हैं इतना दब चुके हो लोग इतना दबा दिया मैं उन लोग की आवाज बनना चाहता हूं चाहे हो दलित हो मलाठी हो मुसल्मान हो फलाना हो हो दिम का हों कोई भी हो वो Хिंदुस्तान ही होना मंड़ता है दास्ट भी स्पोलिट्स काफी चल रही है और काफी जाहरा आगे विलाना और सोशल मेलिया पर युदु भी कही नहीं तो इसके लिए आपके राया उने बादी है तो आप इसे किस तरह से टेकल कर सकते हैं या करने वादी है देखिए धरम का धंदा है और हर बंदा उसमें अंधा है यह धरम का धंदा है और हर बंदा उसमें अंधा है यह धरम का धंदा चल रहा है और मैं उसमें नहीं मानता हूं मेरे साथ सागर नाइडू चलते है, मैं सो जाता हूँ ना, तो नाइडू जाकता है, सागर जाकता है, मेरी माँ उसका नाम है जोहरा बानू, मेरी माँ ने मुझे बड़ा तो किया, लेकिन मुझे मेरी माँ के जैसा प्यार कमला ताई ने भी दिया, वो मनाटी है, भाई सिव पाजी की सेना में सबसे ज़्यादा मुस्लिम थे जब वो सो जा थे तो मुस्लिम जाकते थे आज हमारे यूद को योग क्या दिखा रहे हैं उनको यह दिखाओ ना कि मराथी और मुसल्मान भाई हैं एक ही पार्टी बना लो फिर तुमको बीजेश से लगना है तो तुम क्यो जा रहे हो कि मैं से ना तो मेरे को सीट मिल जाए मैं कॉंग्रेस मैं ये मैं वो अरे तो तुम सम लोग इंसे लड़ाई लड़ रहे हो तो तुम सम एक हो जाओ अगर मराथी और मुसल्मान महरास्टा में एक हो जाए तो कोई और जीच सकता है तो ये राजमीती है और ये धरम पे हो रही है तू मला वोट दबजे तू तू उसको दे तू मेरे को दे भाई मैं मुसल्मान हो तो मेरे को दे मैं ये बोल रहा हूँ मुझे वोट दो अगर तुम्हें लगता है कि मैं तुम्हारे लिए काम कर सकता हूँ लड़ सकता हूँ तो मुझे वोट दो और ऐसा निये भाई अभी मेरे भी कुछ मौलाना लोग अभी फैला रहे होंगे वहाँ पे एजास खान को वोट नहीं देना वोट कॉंग्रेस को देना तुकि हमें ऐसा लगता है जास खान वोट काटेगा अरे जास खान 27 मैना के एल काटा मौलाना तुम थे गया उदर एक दिन में ताज्यूत पढ़ते और फिर स्वरी बोलते कि क्या होगे हमने सब लड़ा है तो मेरे भाईयो इस बार तुमारे द अंदिज बोले किसी की मत सुनना अपने दिल की सुनना और देखना के कौन तुमारे लिए भाग के चेंज ला सकता है राष्ट बात पे वोट मत देना मजभपे वोट मत देना मेरे भाई धरम के लिए मत जीओ देश के लिए जीओ धरम के लिए मत खिलो देश के लिए खिल निता नहीं होंगे यह आपके हाथ में यंगिस्तान है हमारा हिंदुस्तान क्या हो गया है लोग सबस्टा जो इलक्सन होता है और गजेपी का और उनके सहयोगी तक क्लिए है कि नरेंद मानिने नरेंद जी को बनाना है विपद्च का भी इल नहीं है जो गजिए कि आपको पसंद नहीं है इसलिए आप चुनाव लड़ रहें क्या कुछ बलना चाहते है कि मानिनियन नरेंदर मोधी मानिनीयन नरेंदर दामोधर दास मोधी वह अधों यह भुशे दें मंगर शूत्र कोई बात बोर्च थे हमारे प्रण मंत्री जी और मंगल सुत्र क्या आपको लगता नहीं ये कोवीड वैक्शिन से जितनी औरतों के पती मर गए है उनका मंगल सुत्र नहीं है क्या आपको लगता नहीं है जितनी किसानों ने भासी लगा ली आत्मातिया कर ली क्या उनलों का मंगल सुत्र नहीं है उनकी बाव बेटियों का क्या जितने जवान देश के लिए बॉर्डर पर सहीद होते है उनकी बीवियों का उनकी बच्चियों का मंगल सुत्र नहीं है देखे किसान और जवान देश के रीट के अड़ी है कि आपको लगता है मोधी जी ये दोनों अट्टियों को समाल रहे मोधी जी किसको समाल रहे जो भी बड़े बड़े चोर है इस देश के वो बीजेपी में तुम्हें मिल जाएंगे जो बड़े बड़े रेपिस्ट है इस देश के वीजेपी में और अब बरसा गायकवार जी भी मुझे एक चीज उनकी बुरी लगी कि उनकी रिली में उन्होंने वो सेक्यूलर है कॉंग्रेस पार्टी तो सेक्यूलर है चलो कहती है मुसल्मानों के हमदर्ध है समझ में आता है वो भी आपका वोड़ बेंग ये मुसल्मान नहीं तो आप मुसल्मान को सीट देते किसी MP मुसल्मान को घड़ा करते लेकिन वो आप वोड़ बेंग ही है वो आपका खेल है तो आप अपनी रिली में जैस्तिराम जैसीराम के नारे लगवा रहे थे ये शेक्विलरिजम नहीं हुआ तो फिर आप खुल के जो है वैसे वोड़ मांगिए ऐसे चल के वोड़ मन मांगिए तो धरम के नाम पे रागनीती करना बंद कर दीजिए देश के लिए कुछ कर सकते हैं तो आप इसमें आईए वारना आप लोगों कोई हक नहीं है प्रचार किस तरह से करने वाले है और कौन कौन आपके साथ प्रचार अच्छा एक बात बताओ अगर मैं तुम्हें 26 मिना एक जगा पर बढ़ा दूँ उसके बात बोलू बहार आ जा तो तू थकेगा रुकेगा नहीं रुकता आद्मी भाई मैं अंदर इतना प्लान बना क प्रचा आयो ना छे दिन आप यह चका पर बढ़ जाए तो इसको ढ़ालेगे ना तो ऐसा भागेगा जानवर को गुफा में बन कर देते निकालते तो तू अइसा भगता है वो अभी शेयर को इन लोग ने पुफा में बन कर दिया था अब इन लोग खोले शेर को शेयर मेरे को तो ऐसे भी इंस्वम्नी आए मालूम है यह विमारी शारुक गान और अमिता बच्चन को है और हमारे प्रदान मंत्री नरेंदर मोदी जी को भी है और वो इस मेर को भी है तो अब तू समझ जांग अपने कंपेंग में किसको पुलाना पसंद करते हैं अगर आप कंपे अब क्या मैं इनको बुला बुला के अजर वोट मां हूँ के मेरे को वोट दो मेरे को वोट दो तो मेरा खड़े रेने का मतलब ही क्या हुआ मैं अपने लेवल पे महिनत करके वोट लूँगा बल पे बल अपना बल इसलिए लिया मैने दमल समझे के नहीं समझे I will fight I will take my people I will I will go to everybody and ask मुझे वोट दो अगर आपको ठीक लगता है मेरा यह प्लान है मैं यह कर सकता हूँ और मेरे साथ सब यंग लड़के है स्पोर्ट जूते ले लिए हम लोगोंने सबने रुखने का कोई शॉट नहीं है और हम लोग साइकिल ले लेके सब जगा जाएंगे जनता को तकलीफ नहीं होनी चीए नहीं तो शिफ्चना और बीजेपी का रेली था तो इन लोग आपस पे लड़ रहे है पूरे पब्लिक वहाँ पे एक एंबुलेंस थी वह एंबुलेंस को निकल नहीं पाए बच्चा पटा नहीं कोई बिमार था उसमें तो यह सब तकलीफ यह जनता को क्यों जनता के लिए कर रहे है जनता को तकलीफ अभी तो आई भी नहीं और तकलीफ चालू जनता को अभी कौन किसका बच्चा रहेगा वो क्या रहेगा उसको एंबिलेंस को जगा नहीं इन लोग लड़ते जा रहे पुलीस परेशान इनके वजे से क्या हमारे पुलीस वाले इसलिए है सिर्व तो जनता को परेशान मत करो जनता को सपोर्ट करो जनता के लिए लड़ो और मैं जनता के लिए हूं मैं घरीबों के लड़ना चाहता हूं और मैं लड़ो हमारे लाज्टे एजास्मान कितने लाग वोटों से जीतेंगे, क्या हो माइट लेक्ट विछा गया है। भाई एक बात बताओं, कल सुबह तू और मैं उठेंगे कि यह मालूम नहीं है तो वोट कि इतने आएंगे तिरे को अभी से कैसे बताओं। भाई क्या कोई बीचेपी का कोई निता हो गया। इन लोग जब आते हैं तो अब मैंने ना दुनिया देख ली, ये लंड़न, अमेरिका, ये वो वैसा वैसा, सच बोलूँगा तुम लोगों को, हर मॉडल, खुबसुरत लड़की घुमाया, उस टाइम पे हिरो के वाला फील था, वो सब किया, पाती किया, नाचा गाया, सब कुछ देखा मैंने, और उसके बाद मैंने एक अंधेरा देखा, और जो अंधेरे में मैं बैटा ना तो मेरे को उपर वाले ने बोला, क्या रहे, समझ में हा रहा है क्या तेर को, अब मैं इसा बैटा हूँ, इधर खटमल चल रहे ले, इधर सब चिल्ला रहे पब्लीक, लोग आपस में एक दुश्रे को गाली दे रहे, मुझे लग रहा है, कहां पे आगया हूँ मैं, यार? पेला उपर वाला बोलता, पब्लीक के लिए कुछ कर, जैसा तू करता था पहले, अभी छोड़के तू वापस क्या कर रहा है, फिर मैंने जेल में लोगों के लिए चारशीट पढ़ना शुरू किया, कि मैं जेल में लोगों की मदद कैसे कर सकता हूँ, जिनको चारशीट पढ़के उनको पॉइंट बता रहा था, फिर जिनको अरजी लिखना नहीं आ रहा था, उनके लिए मैं अरजी लिखता था, जितने भी बुजुर्ग लोग जो अंदर फसे हुए है, जिनको लोग भूल गे, घरवाले भूल गे, जज भी भूल गया उनको, मतब एक साल की स कास्टड़ी, माइ, सेंटेंस इस फिनिश, स्टिल आम इंसाइड, वो जज भी पढ़के नहीं लिखती है, अगर तारीक नहीं लेगी तो आदमी छूटेगा कैसे, तो मेरे को वो सनी दहल का डायलोग समझ में आया, जो पहले में डायलोग के साब से दिखता था, तारीक प नहीं मिलता है, ओनर मिलती है तो बस तारीक, फिर मुझे समझ में आया कि 26 महीने मुझे भी तारीके मिलती गई, सर चिंदगी के 26 महीने बहुत कीमती होते है, समझ में आया कि देश के लिए कुछ करते है, बहुत बहुत शुग्री आप लोगों का यह सवाल अच्छा है तुम्हारा अगर बात ऐसी आई कि किसी पार्टी पे जुड़ना है तब का तब देखेंगे पहले जीत तो जाएं जीतने के बात पता चलेगा क्या करेंगे जब इंडिपेंडन आद्मी चल सकता है जब जीत सकता है तो फिर पार्टी में काई को जाने का कैसी बात कर रहे जानू खुद के अबल पे जीत के आ रहे वागी इल्लब बोरे हमारे पास आ जा जा रहे चल रहे है अकेला भी तो आद्मी सूट पहन के जा सकता है कि I am here sir I am also member of पार्लामडी तो मेरे भाईयों की हिचाब में है कि बाई ना डाइबडीश है ना शुकर है ना कोई बिबारी है इल्हम्दुल लिल्लह और ना कोई ऐसी कमझोरी है ना कोई डर है कि बीभी बच्चे सब अल्ला भरो से छोड़दीया हुं मैं जो होगा देखा जाएगा लडाई लड़नी है जान जाएगी देखी जाएगी सब करेंगे ना भाई लेकिन देश की सेवा भी तो करें, लोग क्या कर रहें, एक ही चीज कर रहें काली, देश में क्या हो रहा है, भूल जा रहें, अरे कचराई तो है फिको ना, सुबह में वो उठा के जाएगा, लोगों की सोच ऐसी हो गई है, अरे अम लोग टैक्स भरतें ना, सुबच बारत, विकास, विकास खाली दोस लोग ही मिल रहें मेरे बागी, विकास हो रहा नहीं है किसी है, खाली दोस लोग मिल रहें कि ये विकास है, ये विकास बहल है, ये विकास सिंदे है, ये विकास लेकिन, विकास कहा है, वो ही दी रहा है, जैसे पवन चली दी रहा है, भाई ये व मुझे कौन जानता है तेरे को ऐसा आके यहां पर बोलना चीए के एजासकान क्या है वाई मैंने इसकी लड़ाई दिखाए हमने आपका शखल से लिए आज सब चीज कवर की है बस बस वही बोल रहा हूं तुमसे ज़्याद मुझे कौन जानता है मिस्टर पवाण नए यह बाई मेरे को पांचीजार बोत काम आजाएंगे अगर यह स्टर पाई बागा जाएंगे अगर यह स्टर पाई थांक यहाद चलो बाई बहुत काम है